Я не помню имена, лица, номера. Я помню только пин-код, виза, мастер-карт. Походка от бедра, это я иду в магаз. Лучший консультант меня узнает по глазам.
ये गाड़ी है Yamaha R15 V4 racing blue colour BS6 2023 का मॉडल है। हम करने वाले हैं इस गाड़ी का Full Detailed Review. जानेंगे इस गाड़ी का प्राइस कितना है, mileage कितना है, टॉप स्पीड कितनी है, कितने सीसी का इंजन लगा हुआ है, किसको ये गाड़ी खरीदनी चाहिए, किसको नहीं खरीदनी चाहिए, सब कुछ जानेंगे इस video में। जानने के लिए video को पूरा देखिए। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ इस गाड़ी का प्राइस। तो दोस्तों मैं लखनऊ का रहने वाला हूँ, तो मैं आपको लखनऊ का प्राइस बता रहा हूँ। इस गाड़ी का एक्स शोरूम प्राइस एक लाख छियासी हज़ार रुपये पड़ जाएगा, सोलह हज़ार आर टी ओ चार्ज पड़ जाएगा, इंश्योरेंस आपका तेरह हज़ार रुपये पड़ जाएगा। ऑन रोड ये गाड़ी आपको दो लाख बीस हज़ार रुपये की पड़ जाएगी। तो बिना देरी किए हुए शुरू करते हैं इस गाड़ी का रिव्यू। तो सबसे पहले बात करेंगे इस गाड़ी के फ्रंट की। हेडलाइट में आपको एलईडी प्रोजेक्टर मिल जाता है, डीआरएल्स मिल जाते हैं आँख की तरह दिखने वाले दोनों तरफ। यहाँ पर आप नंबर प्लेट लगा सकते हैं। इसके ऊपर आपको बड़ा सा विंडशील्ड मिल जाता है। चाबी लगाने का इग्निशन आपको हैंडल बार में दिया गया है। बात करें मीटर कंसोल की तो फुल्ली डिजिटल मीटर मिल जाता है। इसमें आपको काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। अभी बैटरी से कनेक्शन नहीं है तो मैं आपको दिखा नहीं सकता हूँ। बात करें हैंडल बार की तो लेफ्ट साइड हैंडल बार में आपको हाई बीम लो बीम का स्विच, इंडिकेटर का स्विच और सबसे नीचे आपको हॉर्न का स्विच मिल जाता है। राइट साइड हैंडल बार में आपको इंजन किल स्विच और पावर स्टार्ट का बटन एक ही में दिया गया है। हैजार्ड लाइट का बटन मिल जाता है। यामाहा का लोगो फ्यूल टैंक के दोनों तरफ मिल जाएगा। ई ट्वेंटी फ्यूल सपोर्ट करेगा। ग्यारह लीटर का फ्यूल टैंक मिल जाता है। 55 की mileage मिल जाती है। एक बार टैंक फुल कराने के बाद ये गाड़ी आपको साढ़े पाँच सौ किलोमीटर तक ले जा सकती है। इसके बाद बात करेंगे इस गाड़ी की सीट की तो स्प्लिट सीट मिल जाती है। राइडर और पिलियन के लिए दो अलग अलग सीटें मिल जाती हैं। इसकी कुशनिंग बेहतर है। V V A variable valve actuation का स्टिकर मिल जाता है। इंटीग्रेटेड ग्रैब रेल दिया गया है। बात करें फ्रंट की तो फ्रंट में आपको upside down suspension golden colour में दिए गए हैं। बॉडी कलर में मड गार्ड मिल जाता है। ब्रेक्स कैलिपर यहाँ पर आपको मिल जाते हैं। डुअल चैनल एबीएस मिल जाता है। फ्रंट में आपको दो सौ बयासी एम एम का बड़ा सा डिस्क मिल जाता है। बात करें फ्रंट टायर साइज की तो hundred by eighty seventeen inch का आपको ट्यूबलेस टायर मिल जाता है। ब्लू कलर में अलॉयज मिल जाते हैं। लिक्विड कूल्ड इंजन है, इसलिए यहाँ पर आपको रेडिएटर ग्रिल देखने को मिल जाएगी। सिंगल हॉर्न यूज़ किया गया है। फेयरिंग की तरफ आते हैं तो यहाँ पर आपको इंडिकेटर मिल जाते हैं हेलोजन बल्ब में, एलईडी नहीं दिया गया है। आर वन फाइव वर्जन फोर का स्टिकर आपको फेयरिंग में देखने को मिल जाएगा। एक बार आप इस गाड़ी का पूरा लुक देख लीजिए, कैसा लग रहा है आपको कमेंट करके बताइए कि कैसा लग रहा है आपको ये। मुझे तो बहुत ही प्यारा लग रहा है ये कलर। इसके बाद बात करेंगे इस गाड़ी के इंजन की तो इस गाड़ी में आपको 155 सीसी का single cylinder four stroke four valve liquid cooled engine मिल जाता है, जिसकी मैक्स पावर की बात की जाए तो 18.4 पीएस की पावर प्रोड्यूस करता है और 14.2 एनएम का टॉर्क प्रोड्यूस करता है ये इंजन। रियर ब्रेक्स पैडल यहाँ पर मिल जाता है, फ्रंट का फुटरेस्ट यहाँ पर मिल जाता है, पैसेंजर फुटरेस्ट मिल जाता है, बड़ा सा एग्जॉस्ट पाइप देखने को मिल जाएगा। इसके बाद बात करेंगे रियर टायर साइज की, one forty by seventy seventeen inch का आपको ट्यूबलेस टायर मिल जाता है। दो सौ बीस एम एम का डिस्क मिल जाता है। डुअल चैनल एबीएस की रिंग यहाँ पर देख सकते हैं।
ऊपर आपको ब्रेक्स कैलिपर मिल जाते हैं, रिफ्लेक्टर यहाँ पर दिया गया है। इंडिकेटर आपको हैलोजन में मिल जाते हैं चारों, टेल लाइट आपको एलईडी में मिल जाती है। इसके बाद दूसरी तरफ आते हैं तो यहाँ पर आपको सारी गार्ड दिया गया है, पैसेंजर फुटरेस्ट दिया गया है, ओपन चैन दिया गया है और फ्रंट का फुटरेस्ट यहाँ पर मिल जाएगा। सिक्स स्पीड गियर बॉक्स के साथ आती है ये गाड़ी। सिंगल स्टैंड दिया गया है, इस स्टैंड में लगा हुआ है sensor, engine cut off sensor. जब तक ये स्टैंड लगा रहेगा आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। रियर में आपको मोनोशॉक सस्पेंशन देखने को मिल जाएगा। इसके बाद इस गाड़ी की थोड़ी सी और जानकारी की बात करें तो इस गाड़ी में आपको डुअल चैनल एबीएस मिल जाता है, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिल जाती है, क्विक शिफ्टर मिल जाता है, दो राइडिंग मोड्स मिल जाते हैं, track mode, street mode, traction control मिल जाता है। इस गाड़ी में आपको 725 एम एम की विड्थ मिल जाती है, 1990 एम एम की लेंथ मिल जाती है, आठ सौ पंद्रह एम एम की सीट हाइट मिल जाती है, 170 एम एम का आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है, 142 केजी का आपको कर्वेट मिल जाता है। इस गाड़ी की टॉप स्पीड की बात की जाए तो ये गाड़ी 140 टच कर सकती है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि ये video आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो video को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।